हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फिफ्थ क्लास का एक चैप्टर और इसका नाम है around the world. ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इस इंटरेस्टिंग स्टोरी के अंदर मिस्टर फिलियास फोग जो है वो अपने दोस्तों के साथ में शर्त लगाते हैं कि वो 80 डेज में around the world घूम के आएंगे। और ये स्टोरी में वो अपने दोस्त के साथ जिनका नाम पैस्पर टू है उसके साथ में यात्रा करते हैं। तो चलो करते हैं इस शानदार वीडियो की शुरुआत। उस इवनिंग को वो लोग ट्रेन पे थे जो सैन फ्रांसिस्को से न्यूयॉर्क जा रही थी और ये जो दूरी है ये लगभग 3700 और 86 माइल्स अवे है। इसका मतलब उनकी जो यात्रा है वो बहुत ही लंबी होने वाली है। सेवन डेज के अंदर ये ट्रेन है उन्हें पैसिफिक ओशन से एटलांटिक ओशन तक लेके जाएगी। ये जो ट्रेन है वो कैलिफोर्निया से बहुत तेज गति से स्टीम कर रही थी। स्टीम का मतलब गुजर रही थी और इसमें से गुजरते हुए उसने माउंटेन स्लोप्स, माउंटेन स्लोप्स का मतलब माउंटेन से बनी हुई जो बहुत अधिक ढलान है, डीप कैनियंस, डीप कैनियंस का मतलब बहुत अधिक गहरी खाइयां हैं, घाटियां हैं, और hair raising curves, hair raising curves का मतलब रोंगटे खड़े कर देने वाले मोड़, और उसी के साथ साथ में फ्यू टनल्स एंड ब्रिजेज, और उसी के साथ साथ में बहुत सारे टनल्स बने हुए हैं, सुरंगें बनी हुई है और ब्रिजेज यानी पुल भी बने हुए हैं। इन सारे रास्तों से ये ट्रेन गुजरने वाली थी। अचानक ट्रेन बहुत धीरे हो गई क्योंकि ट्रेन के सामने बफेलोज का एक हर्ड था, वो बढ़ता हुआ आ रहा था और ट्रेन को अचानक से रोकना पड़ा क्योंकि बफेलोज का जो प्रोसेशन था, प्रोसेशन का मतलब होता है जुलूस, वो जो जुलूस है वो ग्रेट ब्राउन रिवर की तरह उनके सामने से पास हो रहा था। और इस हर्ड को, हर्ड को मतलब बफेलोज के ये जो झुंड है उसको पास होने में लगभग तीन घंटे लग गए और तब तक रात हो गई थी और अब ट्रेन जो है वो वापस चलने लगी थी। ट्रेन जो है फिर से स्टीप माउंटेन से गुजर रही थी। स्टीप माउंटेन्स का मतलब होता है तेज ढलान वाले जो माउंटेन्स है उनसे गुजर रही थी। और ये जर्नी का सबसे डिफिकल्ट पार्ट था क्योंकि इसमें जो रोड्स थी वो वाइंडिंग थी। वाइंडिंग का मतलब उसमें बहुत सारे घुमाव या टर्न थे और उनको अपनी जर्नी का जो हाईएस्ट पॉइंट है वहां पे पहुंचने का मौका मिला जो कि सी लेवल से लगभग 7524 फीट ऊपर था और कुछ ही घंटों में वो इस रॉकी माउंटेन से बाहर निकल जाएंगे।
जब पैसेंजर्स ने अपना ब्रेकफास्ट ले लिया था तो ट्रेन ने बहुत ही श्रिल विशल, श्रिल का मतलब बहुत ही तेज तीखी विशल यानी सीटी बजाई and braked with a jerk and came to a halt. Brake का मतलब ज़ोर से ब्रेक लगाया, विथ ए जर्क, जर्क का मतलब झटका, and came to a halt, halt का मतलब रुक जाना। वो ट्रेन वहाँ पे ज़ोर से विसल बजा के झटके के साथ में ब्रेक लगा के रुक गई। Passepartout, a French passenger, Passepartout जो कि एक फ्रेंच पैसेंजर है, वो बाहर देखने के लिए गए कि क्या बात हुई है और वहाँ पे उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दिया। ट्रेन जो रुकी थी वो एक वीरान जगह पे रुकी हुई थी, उन्हें वहाँ कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। उसने देखा कि सिग्नल मैन जो है वो उनसे कह रहा था कि ये ट्रेन जो है वो आगे नहीं जा सकती है, क्योंकि मेडिसन बो के पास में जो पुल है वो इसके वजन को नहीं सहन कर पाएगा। यह एक सस्पेंशन ब्रिज था। सस्पेंशन ब्रिज का मतलब होता है झूला जैसा पुल जो किसी वाटर बॉडी के ऊपर बना हुआ रहता है। उस सिग्नल मैन ने कहा कि उस पुल की कुछ केबल्स हैं वो टूट चुकी थी। ट्रेन के ड्राइवर ने कहा शायद हमारे पास में एक चांस है जिसकी सहायता से हम लोग इसे पार कर सकते हैं। हमें हमारी ट्रेन को मैक्सिमम स्पीड में आगे बढ़ाना होगा ताकि हम इसे पार कर सकें। कंडक्टर ने कहा सभी लोगों से कि सब लोग फटाफट ट्रेन के अंदर बैठ जाएँगे। ऑल एबोर्ड, एबोर्ड का मतलब अंदर बैठ जाना। पैसेंजर्स फटाफट ट्रेन के अंदर चले गए और ड्राइवर ने लगभग एक माइल ट्रेन को वापस पीछे की तरफ ले लिया। दोबारा से विसल की आवाज सुनाई दी। अब ट्रेन जो है वो आगे की तरफ बढ़ रही थी और वो इतनी तेजी से बढ़ रही थी कि सब लोग बहुत ज्यादा कांप रहे थे। पैसेंजर्स को ये लग रहा था कि ट्रेन जो है वो ट्रैक्स पे कहीं भी रुकने वाली नहीं है और ये तो हवा से बातें कर रही थी। इंजन जो है बहुत तेजी से श्रीक यानी चीख रहा था, चिल्ला रहा था या आवाज निकाल रहा था और ट्रेन जो है वो शडर्ड करती हुई, थरथराती हुई, कांपती हुई, हिलती हुई उस ब्रिज को एक फ्लैश के साथ में पार कर गई। फ्लैश का मतलब है झटके के साथ में पार कर गई। जैसे ही ट्रेन थोड़ी सी आगे बढ़ी तो थोड़ी देर बाद में हंड्रेड्स की संख्या में साउक्स इंडियंस जो है, जो कि एक रेड इंडियंस की ट्राइब है, ये जो रेड इंडियंस है ये एक्चुअली इंडियंस नहीं है, ये अमेरिकन्स हैं और ये ट्राइब पीपल हैं। इन लोगों ने इस ट्रेन पे अटैक कर दिया। उनमें से बहुत सारे लोग थे वो साइड से आ रहे थे और ट्रेन पे जंप कर रहे थे और धीरे-धीरे वो सीढ़ियों के पास में आने का प्रयास कर रहे थे। उनके पास राइफल्स थी और हमारे कुछ ट्रेवलर्स के पास में रिवॉल्वर्स थी।
और इन रिवॉल्वर वाले पैसेंजर्स ने अपने आप को पिस्टल शॉट्स चलाकर बचाने का प्रयास किया और बहादुरी से इन ट्राइबल लोगों का मुकाबला किया। कंडक्टर बहुत तेजी से चिल्लाया, द ट्रेन ट्रेन को रोकना होगा वरना हम हार जाएंगे, पराजित हो जाएंगे, हमारे पास कुछ नहीं बचेगा। पैस्परटू ने कहा, मैं जाऊंगा। उसने चुपचाप तरीके से एक दरवाजा खोला ताकि उसे रेड इंडियंस नहीं देख सके और इस तेजी से भागती हुई ट्रेन के नीचे से वो धीरे धीरे इंजन के पास चला गया और फिर उसने इंजन को कोचेज से अलग कर दिया और धीरे धीरे ट्रेन जो है वो अपनी स्पीड को कम करने लगी। वो एक स्टेशन के पास पहुंच रहे थे जहां पे कुछ सोल्जर्स जो कि गन शॉट्स की आवाज से अट्रैक्ट हो गए, वो भी इस ट्रेन की तरफ बढ़ रहे थे। रेड इंडियंस ने उनको ट्रेन पे बोर्ड करते हुए यानी चढ़ते हुए देख लिया और उनके आने से पहले और ट्रेन के पूरी तरह से रुकने के पहले वो ट्रेन से कूद गए और वहां से भाग गए। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा। इस क्लास के अन्य चैप्टर्स को देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.